modi ने बना दी जोड़ी चीन pakistan की। भाई आप लोगों की विफल नीतियों के चक्कर में चीन pakistan साथ आ गए और देश के लिए खतरा हो गया।
देखिए अमन जी, आज तो यूनाइटेड स्टेट्स के स्टेट डिपार्टमेंट के स्पोक्स पर्सन ने भी राहुल गांधी की इंटरनेशनल बेइज्जती कर दी और कहा कि ये तर्क जो दिया जा रहा है कि भारत आइसोलेटेड है, ये पूर्ण तरीके से गलत है, क्योंकि आज भारत क्वाड का भी हिस्सा है जिसमें अमेरिका, जापान भी है साथ में और ऑस्ट्रेलिया भी साथ में। और जिस प्रकार से china को खदेड़ा जा रहा है, जिस प्रकार से china को आइसोलेट किया जा रहा है इकोनॉमिक फ्रंट पर, स्ट्रेटेजिक फ्रंट पर, ये पूरी दुनिया देख रही है। ये उस समय का भारत नहीं है जिस समय पर चालीस हजार स्क्वायर किलोमीटर से ज्यादा चीन को हमने अक्साई चीन के रूप में दे दिया था। ये उस समय का भारत नहीं है कि United Nation Security Council seat दे दी थी। ये उस समय का भारत नहीं है कि एक करार साइन कर दिया था, आरजीएफ में चंदा ले लिया था और वन बिलियन डॉलर का ट्रेड डेफिसिट बढ़ाकर छत्तीस बिलियन डॉलर कर दिया था। ये उस समय का भारत नहीं है कि टिया, पंगनक, डूम, चेली, चुमार इस प्रकार से सारे सेक्टर्स को china के हवाले कर दिया था, छह सौ चालीस स्क्वायर किलोमीटर china के हवाले कर दिया था। ये उस समय का भारत भी नहीं है जिस समय पर शमसगाम वैली भी china को इलीगली दे दी गई थी, काराकोरम हाईवे बनाने दे दिया गया था। pakistan और china का न्यूक्लियर कोलैबोरेशन जिस प्रकार से उन्नीस सौ सत्तर में हो रहा था, वो किसकी सरकार थी? ये सवाल का जवाब देना चाहिए। दो हज़ार तेरह में जब china pakistan इकोनॉमिक कॉरिडोर बना, वो किसकी सरकार थी और किसकी विफलताएं थी? देखिए, बार बार china के और pakistan के साथ सुर से सुर मिलाना, चाहे वो गलवान पर हो, चाहे वो तिरंगा नहीं लहरा रहा है गलवान में, इस प्रकार की भ्रांतियां फैलाना, जिस प्रकार से गलवान में हमारे बलवान के शहीदों के बातों को जिस प्रकार से मनोबल पर चोट पहुंचाने की कोशिश की गई।
नहीं शहजाद, ऐसा नहीं है। शहजाद सुनिए, शहजाद सुनिए, नहीं नहीं शहजाद, आपने आपने राहुल गांधी का बयान सुना, सुनिए, आपने राहुल गांधी का बयान सुना, वो खतरे से आगाह कर रहे हैं।
जी
वो ये कह रहे हैं कि देश को शहंशाह की तरह चलाने, ध्यान से सुनिएगा जो उन्होंने कहा है, देश को शहंशाह की तरह चलाने की कोशिश हो रही है। इस सरकार की नीतियों के चलते आज देश के आंतरिक और बाहरी मोर्चे पर बड़े खतरे का सामना, वो आपको बड़े खतरे से आगाह कर रहे हैं, चीन और pakistan के गठबंधन से आगाह कर रहे हैं। वो कह रहे हैं कि केंद्र सरकार की नीति के कारण आज चीन और pakistan साथ आ गए हैं, आप खतरे से खेल रहे हैं, मेरी सलाह है रुक जाइए, आप खतरे को हल्के में मत लीजिए, चीन और pakistan को आप साथ ला चुके हैं। वो आपको आगाह कर रहे हैं भाई, मुख्य विपक्षी दल होने के नाते वो आपको आगाह कर रहे हैं।
ठीक है,
चीन का साथ कहां दे रहे हैं, वो तो आगाह कर रहे हैं कि आपकी गलत नीतियां उनके हिसाब से की वजह से वो दोनों मिल रहे हैं और ये ख-, ये खतरा है, सलाह है रुक जाइए, ये उन्होंने कहा है।
आज
शहजाद, ये है पूरा बयान।
ठीक है। दो हज़ार सत्रह, दो हज़ार सत्रह में जब डोकलाम में भारत की सेना चीन की सेना को आंख में आंख मिलाकर जवाब दे रही थी, तब चोरी चोरी चुपके चुपके china के एम्बेसडर के साथ कौन चाइनीज फूड खा रहा था, ये पूरे देश ने देखा है।
जब भारत मुंहतोड़ जवाब गलवान में देता है तो चाइना के साथ खड़े होकर उनके प्रोपेगेंडा का विश्वास कि वहां पर कोई चीनी सैनिक नहीं मरा था। आज तो एक ऑस्ट्रेलियन अखबार ने भी इसको क्लैरिफाई कर दिया और रशिया के भी एजेंसी ने पहले क्लैरिफाई किया था कि 45-50 से अधिक लोग मारे गए थे, परंतु भारत के सेना के मनोबल पर सवाल उठाने का काम, उनकी वीरता पर सवाल उठाने का काम, सर्जिकल स्ट्राइक हो, बालाकोट एयर स्ट्राइक हो या गलवान में जो हमारे बलवानों ने ताकत दिखाई उस पर सवाल उठाने का काम किसने किया है? गलवान में तिरंगा नहीं लहरा रहा है, ये सवाल उठाने का काम किसने किया है? बार बार चाइनीज प्रोपेगेंडा पर भरोसा करने का काम किसने किया है? और चाइना के साथ करार किसका है? आलोक शर्मा तो एक सम्मानित कार्यकर्ता है congress पार्टी के। मेरा एक ही सवाल है उनसे, आलोक जी, जो राहुल गांधी ने दस्तखत किए चाइना के वहां की लीडरशिप के साथ करार का और आरजीएफ में फंड ले लिया है, उसका कागज आपने कभी देखा है?
नहीं नहीं, सवाल मैं पूछूंगा। ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, देखिए वो वो अलग है, वो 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 दे, देखिए शहजाद, वो राजनीतिक आरोप हैं, वो आपके आरोप हैं, वो आप सवाल पूछ सकते हैं, लेकिन आज जो डिबेट है, एक मिनट रुकिए ना, आप एक मिनट, आलोक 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 शर्मा से मैं सवाल पूछूंगा।
कभी आपने पूछा है कि उस कागज में क्या लिखा है? नहीं नहीं, राजनीतिक आरोप नहीं है, ये राष्ट्रीय सुरक्षा का आरोप है।
आलोक जी, दिक्कत यहां यह आ रही है कि modi सरकार की विफल नीतियों की वजह से चीन pakistan साथ आए, ये बड़ा खतरा, ये ठीक है, आ, आप आगाह कर रहे हैं। समस्या यहां आ रही है, एक्सपर्ट्स ये कह रहे हैं कि ये नजदीकियां नई तो नहीं है, चीन pakistan तो तिरसठ से सात में है, जो एस जयशंकर जी विदेश मंत्री जी ने बताया। तो मेरा सवाल आपसे है आलोक जी, क्या चीन pakistan की नजदीकियां नई नहीं है क्या? आलोक जी।
देखिए, मुझे लगता है कि उन्नीस सौ बासठ की लड़ाई के बाद एक भी जवान शहीद नहीं हुआ था, पहली चीज। उन्नीस सौ पचहत्तर के बाद जो एग्रीमेंट हुआ उसके बाद कभी भी ऐसा नहीं हुआ कि हमारे जवान वहां पर शहीद हों। आज हालत यह है कि चाइना ने नौ जगह हमारी जमीन को कब्जा रखा। उत्तराखंड में वो घुसते हैं उनके फौजी, और हमारी जिस तरह से पुलों को तोड़कर वापस चले जाते हैं, वो चाहे फिंगर पॉइंट फोर से एट की बात हो, चाहे विदेश मंत्रालय जो हमारा है उसके बयान हो, चाहे हमारे चाइना में विदेश जो एम्बेसडर हैं, हैं उनके बयान हो, चाहे जिस तरह से राजनाथ सिंह जी का बयान था, क्या वो सब झूठ थे? दूसरी बात, एक सांसद भाजपा के अरुणाचल प्रदेश के भाजपा के भारतीय पार्लियामेंट में संसद में खड़े होकर कहते हैं कि उन्होंने हमारी जमीन को कब्जा लिया है, क्या वो झूठ बोला था उन्होंने? मैं पूछना चाहता हूं, इन्हीं की पार्षद लेह लद्दाख में वो कहती हैं कि बहुत बड़े एरिया पर चाइना ने हमारे कब्जा किया, क्या वो भी झूठ बोल रही थी? बात ये नहीं है, डोकलाम में क्या चाइना ने कंक्रीट का जंगल नहीं खड़ा कर लिया? क्या हमारी भूमि के ऊपर साढ़े चार किलोमीटर अंदर गांव नहीं बसाया गया? क्या एक बार विदेश मंत्रालय उसका खंडन करेगा? बार बार बात आ रही है कि साहब हमने पचास मार दिए, उनके सौ मार दिए। मैं पूछना चाहता हूं बीजेपी के प्रवक्ता महोदय से, हमारे बीस जवान जहां शहीद हुए थे वो कहां थे? क्या वो हमारे अंदर थे भूमि पर? क्या वो चीन की भूमि पर थे? वो कहां पर थे? इसका उत्तर आज तक नहीं मिला। चाइना के कितने मारे गए, क्या विदेश मंत्रालय डिफेंस मिनिस्ट्री ने एक बार भी उनकी पुष्टि की है? मैं इस बात पे भी पूरी तरह से ये कहना चाहूंगा कि china के सौ मरे हमें कोई मतलब नहीं, हमें मतलब है कि हमारा एक भी क्यों मरा। हमारा जवान हमारे लिए सबसे पहले इंपॉर्टेंट है। अब दूसरी बात आती है इकोनॉमिक फ्रंट की। इकोनॉमिक फ्रंट में क्या china अलग थलग हो गया? भाई china की इकोनॉमी तो पिछले दो साल में कहां पहुंची है देख लीजिए आप। china से पिछले दो साल में व्यापार लगभग साठ प्रतिशत बढ़ गया। क्या ये सच है कि नहीं है? china, रशिया और pakistan तीनों क्लोज आ गए।
आलोक जी एक सवाल लेना मुझे आपसे।
एक मिनट, अंतिम बात कहना चाहूंगा, केवल china और pakistan नहीं, रशिया भी क्लोज आ गए।
अच्छा ठीक है, ठीक है, ठीक है, जी जी।
पहली बार हुआ है पिछले पांच साल में कि रशिया और pakistan मिलिट्री एक्सरसाइज ज्वाइंटली कर रहे हैं पिछले सत्तर साल के इतिहास में। पहली चीज। दूसरी चीज, पहली बार हुआ है कि हमारा सबसे पड़ोसी छोटा भाई निकटतम नेपाल हमसे दूर है, बर्मा हमसे दूर है, श्रीलंका क्योंकि अब modi साहब ने को वहां पर जाकर चुनाव में मदद करनी चाहिए, वो भी हमसे दूर है। अब की बार ट्रंप सरकार, कि किसी देश के प्रधानमंत्री ने नारा दिया हो पहले तो बता दीजिए मुझे, विदेश नीति का, फॉरेन पॉलिसी का एफ नहीं पता इस सरकार को।
इमेज जा रही है ना?
और यही कारण है कि जो कल वक्तव्य दिया गया है वो अपने आप में पूरी तरह से ठीक।
देखिए आलोक जी, आलोक जी वक्तव्य पर बात नहीं, बस इतनी सी बात थी, ये क्लोज अभी अभी तो नहीं है ना चीन pakistan, मेरा सवाल वो था।